Hello everyone, welcome back to my channel. स्वागत है मेरे चैनल में Chatori Pratima's Kitchen. आज मैं आपके लिए लेके आ गई हूँ दिवाली स्पेशल पे बहुत ही झटपट इंस्टेंट बनने वाली मिठाई, जिसे आप दो से तीन चीज़ों से बहुत ही आसानी से बना सकते हैं। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले एक बाउल में मैंने तीन कप बूंदी लिया है। ये अनसॉल्टेड बूंदी है, इसमें नमक नहीं होता है। आप मार्केट में आपको ये बहुत ही आसानी से मिल जाएगा। तो सबसे पहले इसे हम ग्राइंड कर लेंगे, पाउडर बना लेंगे। और यहाँ पे मैंने कुछ ड्राई फ्रूट्स लिए हैं, अपनी चॉइस का आप कोई भी ड्राई फ्रूट्स ले सकती हैं। अब एक पैन में डालेंगे एक कप चीनी और डेढ़ कप के आसपास पानी। इन सारी चीज़ों को हमें अच्छी तरह से मिक्स होने देना है, यानी पानी पूरी तरह से घुल जाना चाहिए, चाशनी नहीं बनानी है, बस दो चार मिनट इसे हम कुक करेंगे। फिर इसमें मैं डाल दूंगी थोड़ा सा फ्लेवर के लिए इलायची पाउडर और थोड़ा सा फूड कलर, बिल्कुल ऑप्शनल है ये। और इसे हमें अच्छी तरह से कुक होने देना है। तीन चार मिनट कुक करेंगे। चाशनी की कोई टेंशन नहीं है इसमें कि चाशनी बनाना है एक तार वाला या जो भी है, बस इसे नॉर्मली हमें डिज़ोल्व होने देना है। जब दो तीन मिनट और कुक हो जाएगा डिज़ोल्व होने के बाद, तो इसमें हम डाल देंगे हमारा बूंदी का पाउडर। और थोड़ा सा और फ्लेवर के लिए इसमें मैं डाल दूंगी डेसिकेटेड कोकोनट। आप चाहे तो इसे स्किप भी कर सकते हैं, चाहे तो डाल सकते हैं, मैंने यहाँ पे डाला है। और बस इसे कुछ नहीं करना, अच्छी तरह से मिक्स करना है और बहुत ही झटपट से ये मिक्स हो जाता है, बिल्कुल टाइम नहीं लगता है। गैस का फ्लेम बिल्कुल लो रहेगा। और ये देखिए जब अच्छी तरह से ये मिक्स हो जाएगा तो इसे हम ढक देंगे गैस का फ्लेम बंद करके कम से कम पाँच मिनट के लिए। तब तक यहाँ पे मैं क्या करूँगी, एक कंटेनर को मैंने कोकोनट ऑयल से ग्रीस कर लिया है और ये जो हमारा मिक्सचर है इसी में हम डाल देंगे। और एक स्पैचुला लेंगे और उसी की हेल्प से इसे अच्छी तरह से हम मिक्स करके बिल्कुल इक्वली स्प्रेड कर देंगे। एक लेवल का ये होना चाहिए। थोड़ा सा ऊपर से मैं जो ड्राई फ्रूट्स हमने रखा थे कट करके उसे डाल देंगे, अच्छी तरह से स्प्रेड कर देंगे और स्पैचुला की हेल्प से इसे भी थोड़ा सा प्रेस कर देंगे ताकि ये अच्छी तरह से मिठाइयों में दब जाए, अच्छी तरह से उसी में मिक्स हो जाए। और बस ये देखिए मैंने अच्छी तरह से प्रेस कर दिया है और बस इसे आधे घंटे के लिए हमें फ्रिज में रखना है। बस आधे घंटे बाद हमारी मिठाई बिल्कुल रेडी हो जाएगी। उसके बाद आप इसे कट कीजिए, जैसे चाहे कट कर सकते हैं। मैंने इसे स्क्वायर का शेप दिया है, इस तरह से कट किया है और बहुत ही टेस्टी दानेदार हमारी मिठाई बनके रेडी है। थोड़ा सा प्रेस कर देंगे ताकि सब बराबर हो जाए, इक्वल हो जाए, शेप हमारा अच्छा दिखे। और ये देखिए झटपट हमारी मिठाई बनके बिल्कुल रेडी हो गई है। बनाइए, खाइए, दिवाली पे कीजिए एंजॉय।